नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो अपडेट है इसमें कुछ बेसिक क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूंगा। हर परीक्षा में ये प्रश्न आपका यहाँ पे पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो सबसे पहले पूछा रहा है सबसे बड़ी हड्डी, तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी है, सबसे बड़ी जो बोन है फीमर है, और इसको आप लोग यहाँ पे याद रखें। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे छोटी हड्डी, तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी है, सबसे स्मॉलेस्ट जो यहाँ पे बोन है स्टेपीज, इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ी ग्रंथि, तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी जो ग्रंथि है यकृत है, इसको भी आप लोग यहाँ पे याद रखें। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ी अंतःस्राव ग्रंथि, तो दोस्तों देखिए थायराइड ग्रंथि है, थायराइड ग्लैंड है। और अब बढ़ जाते हैं नेक्स्ट सबसे बड़ी कोशिका, तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी जो कोशिका है न्यूरॉन, इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ी धमनी, तो देखिए मानव शरीर की जो सबसे जो बड़ी धमनी है यहाँ पे ऑर्टा, इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे लंबी तंत्रिका, तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी जो लंबी तंत्रिका है शियाटिक, उसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ी पेशी, तो दोस्तों देखिए ग्लूटियस मैक्सिमस, इसको यहाँ पे बोला जाता है। सबसे छोटी पेशी को यहाँ पे देखिए क्या बोला जाता है, स्टेपेडियस, इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ा श्वेत रक्तकण, तो दोस्तों देखिए सबसे बड़ा आपको यहाँ पे बताना है श्वेत रक्तकण यहाँ पे कौन सा होता है, तो मोनोसाइट इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे अधिक पुनरुद्रित क्षमता, तो दोस्तों देखिए यकृत कोशिका है, और सबसे कम पुनरुद्रित जो यहाँ पे क्षमता है मस्तिष्क कोशिका है। और दोस्तों देखिए नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे बड़ा जो अंग है मानव शरीर का त्वचा है, और देखिए स्किन है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे व्यस्त अंग, तो दोस्तों देखिए हृदय है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सबसे पतली त्वचा, तो दोस्तों देखिए कंजंक्टिवा है, और दोस्तों देखिए सबसे जो यहाँ पे पतली जो त्वचा है कंजंक्टिवा इसको यहाँ पे बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं संपूर्ण शरीर में रक्त का आयतन, तो दोस्तों देखिए मानव शरीर में जो यहाँ पे देखिए ब्लड का जो वॉल्यूम पाया जाता है देखिए कितना होता है, पाँच से छः लीटर यहाँ पे होता है, इसको आप लोग यहाँ पे याद रखें। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं सामान्य रक्तचाप, तो दोस्तों देखिए नॉर्मल यहाँ पे देखिए जो ब्लड प्रेशर रहता है 80 टू 120 होता है एम एम एच जी, और इसको आप लोग यहाँ पे याद रखें। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं लाल रक्त कणों का जीवन काल, तो दोस्तों देखिए रेड ब्लड सेल्स का आपको यहाँ पे लाइफ स्पैन बताना है, तो दोस्तों देखिए 120 दिन तक का यहाँ पे रहता है। नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ जाते हैं श्वेत रक्त कणों का जीवन काल, तो दोस्तों देखिए व्हाइट ब्लड सेल का भी आपको यहाँ पे देखिए लाइफ स्पैन बताना है, तो दो से पाँच दिन ये रहता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे देखिए बढ़ जाते हैं सर्वदाता रक्त समूह, तो दोस्तों देखिए ओ ग्रुप है, और दोस्तों देखिए सर्वग्रही जो यहाँ पे देखिए रक्त समूह है ए बी ग्रुप है, और ए बी जो ब्लड ग्रुप होता है सर्वग्रही होता है। और देखिए सामान्य शरीर का जो तापमान रहता है, तापक्रम है कितना है, देखिए 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट है। और अंत में यहाँ पे देखिए श्वसन की जो यहाँ पे दर है 16 से 20 प्रति मिनट यहाँ पे रहने वाली है। तो दोस्तों देखिए ये कुछ बेसिक सवाल थे जो कि देखिए science में, बायोलॉजी में आपसे यहाँ पे पूछे जाते हैं और हर एक परीक्षा में ये सवाल आपके यहाँ पे पूछे जाते हैं, बार बार यहाँ पे रिपीट होते हैं। तो पूरी जानकारी मैंने आपको यहाँ पे दी और इन्फॉर्मेशन आपका यहाँ पर समझ में आई तो लाइक जरूर करना, लाइक करें इस वीडियो को, दिल से इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सब लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं, अपना फीडबैक जरूर दें। अगर इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे समझ में आ गई है, thank you का मैसेज जरूर लिखें कमेंट बॉक्स में, बहुत ही अच्छा लगेगा अगर आपका ये रिस्पॉन्स आता है। और दोस्तों देखिए आगे कुछ इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक कर लें और आगे आने वाले वीडियोस की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.